आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं SKODA KUSHAQ के बारे में और आज हम जानेंगे इसके launch डेट के बारे में और इसमें क्या क्या फीचर्स मिलेंगे। एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। इसको हम वीडियो के लास्ट में हम इसको CRETA के साथ कंपेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसके एक्सटीरियर के बारे में बात करें तो इसकी लेंथ है four two two five M M और इसकी विड्थ है one seven six zero M M और इसकी हाइट है one six one two M M और इसकी व्हील बेस जो है वो two six five one M M है। सेगमेंट की गाड़ी में इसका व्हील बेस सबसे ज़्यादा लंबा है। और इसमें आपको LED headlamps, LED tail lamps और बल्ब इंडिकेटर्स और फॉग लैम्प्स हेलोजन में मिलेंगे। और इसमें आपको फ्रंट डिस्क ब्रेक्स, रियर में डिस्क ब्रेक्स नहीं मिलेंगे और शार्क फिन एंटीना के साथ मशीन का अलॉय व्हील्स भी मिलेंगे जो 17 इंच के होंगे। अगर टायर साइज़ की बात करें तो 205 55 सेक्शन का 17 इंच का टायर मिलेगा। इसके इंटीरियर में आपको इसके डैशबोर्ड पे पियानो ब्लैक फिनिश देखने को मिलेगा और इसमें आपको 10 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, वायरलेस एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले के साथ कार कनेक्टेड फीचर्स भी मिलेंगे। आपको इसमें वेंटिलेटेड सीट्स मिलेंगे और वाइट कलर का एम्बिएंट लाइटिंग भी देखने को मिलेगा। इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ नहीं दिया गया है, उसके बदले में आपको इलेक्ट्रिक सनरूफ मिलेगा और इसमें आपको 381 लीटर्स की बूट स्पेस देखने को मिलेगा। इसमें आपको दो टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिलेंगे और इसमें आपको डीजल ऑप्शन नहीं मिलेगा। पहला इंजन है एक लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन जो 115 हॉर्स पावर जनरेट करता है और 175 न्यूटन मीटर्स ऑफ टॉर्क प्रोड्यूस करता है। ये इंजन के साथ आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक का गियरबॉक्स मिलेगा। दूसरा जो इंजन है वो 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन मिलेगा, वो 150 bhp का पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और इसमें आपको सिक्स स्पीड मैनुअल और सेवन स्पीड DSG का गियरबॉक्स मिलेगा। इस गाड़ी में आपको six airbags, ABS with EBD और इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल के साथ हिल होल्ड कंट्रोल और tyre pressure monitor system, ISOFIX child seat mounts, three point seat belts, front and rear parking sensor और रियर कैमरा भी मिलेगा। और इसका जो लॉन्च है वो जून में हो सकता है और इसकी डिलीवरी जुलाई से स्टार्ट हो सकती है। और इसका प्राइस जो है वो नाइन लाख से स्टार्ट होके सिक्सटीन लाख तक जा सकता है। इस गाड़ी को अगर HYUNDAI CRETA से कंपेयर किया जाए तो इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ नहीं मिलेगा और इसमें इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल सीट्स और बूट स्पेस भी CRETA के जितना नहीं मिलेगा और टीएफटी इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर भी नहीं मिलेगा। और इसका सबसे बड़ी खामी है इसमें आपको डीजल इंजन नहीं मिलेगा।